अगर जरूरत पड़ी तो आगे बढ़ाई जाएगी परिक्षा की तारीख के कहना है सिक्षा मंत्री का फरवरी में भी स्कूल खुलने के आसार नहीं है इंदर सिंग परमार ने ये बड़ी बात कही है स्कूल में फिलाल ऑनलाइन क्लासे जारी रहेंगी तो इस वक्त कि ये सबसे बड़ी खबर है चातरों को लेकर इंदर सिंग परमार स्कूल सिक्षा मंत्री का ये बयान जो कि अपने आप में बहुत महातपून है और इस बात के संकेट की मधिप्रदेश बोड की जो दसवी और बारवी की परिक्षा है वो टल सकती है अब ये समिक्षा कर रहे हैं और उसके बाद ही हम रिजिजन करते हैं अभी की आज की जो इस्तिती है उस इस्तिती में ऐसा मुझे नहीं लगता है कि हम 31 तारीक तक इसकूल को खोल सकेंगे हैं मुझे लगता उसके लिए और कोरोना के केसेस की इस्तिती पूरे प्रदेश भर की इस्तिती का एक पर माकलन करेंगे उसके बाद ये निरने कर पाएंगे कि हम इसकूल खोले या नहीं खोले आज की इस्तिती में हम इसकूल खोलने की इस्तिती में 31 तारीक के बाद भी नहीं होंगे बोर्ड एक्जाम की बात करें बोर्ड एक्जाम अभी हमने तिति दिक्लियर कर दी है अभी एसी स्थिति नहीं है कि हम उस समय तक का निर्णे अभी करें लेकिन यदि कोरोना का प्रभाव कम नहीं हुआ तो आगे बढ़ा सकते हैं यह थी स्कूल सिक्षा मंतरी इंदर सिंग परमार साब इस वक्त की सबसे बड़ी ख़वर यह है कि 31 जनवरी के बाद भी स्कूल में ऑनलाइन क्लासे जारी रहेंगी बर्तमान जो संक्रमन की दर है उसको देखते हुए स्कूल सिक्षा मंतरी ने साफ कर दिया है कि ऐसे हालात नहीं है बर्तमान इस्तिती को देखते हुए कि 31 जनवरी के बाद एक्षूल क्लासे या स्कूल खोले जाएं संक्रमन को देखते हुए एक और बहुत मात्पून बात कही है कि बोर्ड एक्जाम की जो तरह तारीक है वो भी आगे बढ़ाई जा सकती है जो पालक जो जूदा विवस्था है यानि की जो ऑनलाइन इस वक्त क्लासे चल रहे हैं चारी रहेंगे 31 जनवरी के बाद भी आसार इस बात के बेहत कम के स्कूल स्कूल खोले यानि कि फिस्कली स्कूल प्रेजेंट बच्चे वहां पर पहुंचे इसको लेकर यहां पर स्कूल सिक्षा म बनेंगे उसके मद्दे नजर ही फैसला होगा इस वक्त के सबसे बड़ी ख़बर है कि अगर जरूरत पढ़ती है तो आगे जो दस्वी और बार्वी बोर की जो परिक्षाई हैं उनकी तारीखों को आगे बढ़ाया जा सकता है